आनन्द प्रोशल का पत्ना से क्राम्तिकारी पणाम। जितने विभाई मेरे हैं, आज माननी उप्रुक मंद्री विहार सरकार स्री सम्राठ चौधरी जिसे सभी सिक्षक संगटनों की विहार सिक्षक जिसका मंच के मैनर तले, जो बारता हुई है, वो सब पूरा बिहार का ला समक्स अपनी बात को रखेंगे, तो तमाम जो हमारे भाईबान जुड़ रहे हैं, उनसे मेरा अनरोध है, कि सबसे पहले राइट साइड में सेहर का बटम है, आप तमाम लोगों को सीग्रिस से सेहर करके जुड़िए, और जो आपके मन में उच्षकता है, कि क्या हुआ इत बारता बहुत ही महात्रपूर लिया, और आज वहाँ बारता हुई है, मार्नियोग में समस्त्री जिने पाहल किया था, और हम लोगों को बुलाया था, हम लोग यहार सिख्षक एक्सा मंज के बैनत चले, जितने भी सिख्षक संगठन थे, सब पहुंचे थे, उन्होंने 11 मंदल को बुलाया था, तो सारे लोगों वहाँ गए, तमाम लोगों के राई से, आठ सुत्री मांगपत्र, जो आप देख रहे होंगे, सोसल मीडिया पर चल रहा होगा, वो मांगपत्र उनको विदिवत रूप से समर्पित किया गया, बिहार सिख्षक एक्सा मंज के, प्रजीब को और पपुजी के द्वारा, उसके बाद जितनी भी बाते थी, प्रजीब के द्वारा रखा गया, सबसे पहले, फिर जितने संगठन के लोग थे, वो सब अपनी बात को वहाँ रखे, आपका भाई आनंद कौसल सिंग, शुरुआती दौर में ही, क्यों मांग रहे हैं हम बिना सर्थ राजिकर्मी का दर्जा, इस पर दर्क के साथ मानियोक्वक मंत्री को समझाने का प्रयास किया दिया, सबसे बड़ी बात ये रही, कि सरकार के तरफ से बारता में आज अमंत्रित करने वाले मानियोक्वक मंत्र समराज चौजरी जी ने समझने का कोशिस किया है, कि जब सरकार सिक्षक की बहाली कर रही है, नियोजी सिक्षक की बहाली की है, तो फिर सरकार से नियोजी सिक्षक नराज कियो, नराजगी का कारण आज उनको बताया गया, रिटेन में, और उपसीत हो करके, हम लोगों ने नराज़गी का कारण रखा है सबसे पहला मांग जो था वह था बीना सर्थ राजिकर्मी का दरजाद दिया जाए उसको हम लोगों ने उनके समझ से डिफाइन किया आगे बढ़ रहे हैं आप लोगों के बीच में तमाम भाई में उच्छुत्ता है तमाम हमारी सिक्षिता बह रहे हैं आप किरपया करके सब लोगों को शिग्र जूड़े राइट साइड में सेर का बटम है उसको सिग्र जोडने का किरपादी कि यह अब आप लोगों से आगरा है कि जो आप लोगों ने इतिहासित संगर्स बिप्रीग परिस्ठिती में तेरा फरवरी को पटना पहुंच कर किया है वह सफलता की और बहने लगा आप लोग के अंदर में हुआ साहस और छम्ता था जिसके बाद सरकार आप लोगों के मांग पर विचार करने पर आज विवस हो गई थे आज जो बारता हुई है उसमें हम लोगों ने अच्छा कुछ सबी संगटन के अध्यक्स ने रखा है आनन कोसल ने रखा है सबसे पहले कि बिना सर्थ राजिकर्मी का दर्जा दिया जाए इसलिए दिया जाए परिक्षा का कोई या उचित नहीं है या अस्पस रुक्त समझा दी गई है सबसे बड़ी बात थी कि उन्होंने यह बात कि मानने उपोख मंत्री की हम लोग पहाली के बाद एसी आर्टी के द्वारा जो कि शीख्चुकों के लिए सर्व स्रेश्क संस्थान है उसके द्वारा हम लोग का दक्स्ता परिक्षा लिया गया और उसको जो पास किये हैं वो हाज नौक्री में है 2012 में बिहार विद्याले परिक्षा समीटी के द्वारा चीटी के परिक्षा ले लिग गई और उसको पास करके सब नौक्री में आए तो जब भीहार विद्ध्याले परिक्षा समीथी और SCRT के द्वरा हम परिक्षा दे करके उसको पास करके साथ सर्फ करना हैं फिर हमारी परिक्षा लेना यह इसका कोई यह चिक नहीं तर्फ उनको दिया गया कि हम क्यों परिक्षा नहीं देना चाहते हैं कौई परिक्षा से हमें डर नहीं लेकिन साथ साल की नोकरी में साथ बार कोई परिक्षा नहीं देगा एक बार परिक्षा दिया है और सरफ के शारे आर्टिपा भी अबार बास दाना लिएये और उन्होंने इस नौकरी के लिया चाहता अस्थानंतरन जो हमारा दूसरा बड़ा मांग था कि हमारे लाकों चिक्षी का बहन मायके में रहकर अपना जिंदगी को तबाही के कखार पर पहुंच गया उनका जिस्टा सश्राल पक्ष के लुग नराज है मायके में उनको कखनाई जिलना पर रहा है जिंदगी उनका जहन्नुम हो गया हमारे जो जिब्यांग सिख्षक है वो परिशान है हमारे तमाम जो सिख्षक है वो परिशान है 2020 की निमावली में बहुत बड़ा संगस करके हम लोग ने आप लोगों के अस्थानाच्रन के मुद्दे पर बीना सर्थ राजिकर्मी का दर्जा का मुद्दा पर पर्मुक्ता के सात तरक के अधार पर एविडिन्स के अधार पर मान्य उनको सिख्षक है सामने लिके तुरुच्षक मौक्षक से तरक को धठा गया उसके बाद तमाम तुम तरह कि जो बिहार में कारवाईयां हो रही हैं चाहे तेरा तारीक के संद्या में जो एठायार दर्ज हुआ हिला परषाशन के द्वरा बार-बात जो सिख्शकों को निलंबिक किया जारा है वीना किसी दोस्त का अ गया Ś써 سे बेतन कतवथीं किया जारा है तमाम तरह का जो दमनात्मा कारवाई की जारी है उस पर एक सुर में हम लोगों का मांग किया गया हम लोग के दोरा कि जो भी ऐसे पदादिकारी है पाथक जी उनके ओपर अंकुष लगाया जाए और उनके ओपर नियंतरन सरकार करे और तमाम ऐसे आदेश को रख गया स्कूल का समय जो पहले था वही निधारित किया जया उसका भी तर्क दिया गया अकास तालिका पर विश्कित रुप से चचक की गई और उसको तर्क के साथ उनके पास रखा गया कि बारता के बाद तमान बिंदू को चाहे प्रोलती हो या जो कुछ भी आपकी मांग की सब को रखा गया मुख रूप के करिक्षा हम नहीं देंगे इनासर्थ राजकर्मी का दर्जा एक्षिक अस्थानांत्रन इस पर जब मान्ये उप्मो की मंत्री जीने सभी के बातों को पफिनने के बाद अपना वक्तब दिया उन्होंने साफ हमारी सरकारक से लेकर सिकषक की भी नियोजी शिक बाली कर रहिए उनको सब्सीद देने का काम कर रहे हैं पिर भी हमारे थृधा के दोरा क्या ऐसा मिश्टिक हो जा रहा रहा है कि सिक्षक सरकार से नराज रखते में थे तो आपकी लड़ाई लड़ते थे लिकिन जब हम सरकार में आ गए हैं तो आप लड़ाई नहीं लड़ेंगे आपके जो समस्या है उसका समालान का मार्व करता के बात कि यह हमको दिल्ली जाना है हमारे पार समय नहीं है इसलिए तौल ही हम इस पर अपना जो बात आप राज कर्मी का दर्जा कैसे प्याजा एक्षिक अस्थानांतरन का प्राभधान कैसे किया जाए इस पर खल ही हम विचार करेंगे कल ही हम संबंदिक तमाम लोगों से बात करेंगे और रास्ता निकालने का प्रियास मतलब 24 जंता मतलब कल फिर इसी टाइम तक उनके कथना अन आज असपस भूश से दिया है आपने बस्ता में सभी के बातों को सब्सक्राइब करेंगे हमारा परिक्षा इसी सी बी ने ले लिया है तो फिर हमारे उपर परिक्षा लाद करके हम को नोकरी से निकालने का जो प्रावदान किया ज़ा रहा है इसका कोई आउचित नहीं है या संविधान के खिलाफ है या जितना भी मानिने हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट का अदेश है उससे इतर जाकर लिया गया फैसला है इसलिए भुलंदी से अपने आबाज को उठाने का जरूत था और आप लोगों ने 13 फरवरी को विहार विधान सभा के समक्ष पहुंचकर जो चत्तामी एक्ता का पश्चे दिया है उसका नतीजा है उसका फलाफल है कि आज सरकार आपसे बात करें अब बात करके आपकी बात क समझ करके यह कह रही है कि आज हम समझे हैं क्या परिक्षा क्यों नहीं देना चाहते हैं तो मान्य उप्लुक्य मंत्री जी आज के पहले उन्होंने बताया कि आज के पहले हम सोच रहे थे कि ओफ लाइन कर देंगे तो आपकी मांग पूरी हो जाएगी डेट खतम हो रहा है इसको बढ़ा देंगे फॉर्म बढ़ने का तो आप लोग संतुस्त हो जाईएगा लेकिन आज इस बैठक में हमको पता चला है कि आप परिक्षा दे चुके हैं पहले से इसलिए परिक्षा का आपके लिए उचित नहीं बनता है यह बात आज हम यहां पे आने बैठक में कोई परिक्षा से डरते नहीं लेकिन साथ साल की जब नौक्री हो चुकी है पिछली निमावली में और उसके लिए जब हम परिक्षा दे चुके हैं तो हम परिक्षा क्यों देंगे दूसरी बात हमने जब अपने बक्तब में यह बात उनसे कहा कि मानिने मुक्षी मंत्री ज दा सुनरी निमावली आई है उसमें हमारे बेतन में एक रूप्या का परोती नहीं गया तो यह ज很多 कौनी तरीके से परिक्षा का क्या आविशकता है और किसली परिक्षा लेका रूप्या का हमारा बेतन बढ़ नहीं रहा है हमारा जो पहले एपी अप मिलता था प्रापधान को खत्म करके सिर्फ NPS किया गया है तो आप यह समझे ना कि हमारा जो बेतन है उसमें तो एक रुप्या की बड़ोती नहीं हुगी तो इस पर भी उन्होंने संज्यान लिया तब उन्होंने कहा कहीं कहीं कुछ कमी रह जा रहे है यह नीडमे में जिसके चलते हैं नियोजी सिक्षक सरकार से नराज चलते हैं इस नराजगी को आप खत्म करेंगे यह इक्षा सक्ति उन्होंने प्रिक्षा सबसे बड़ा बात रहा कि इसके लिए ज्यादा उन्होंने लटकाया नहीं अपने बक्तब में अस्पर सुरू के कहा कि हम कल ही इस पर बात के कुछी फोरम पर और समधान क्या निकलेगा आप लोग बात रखे हैं कि परिक्षा विनादिये राजकर में चाहते हैं एक्षिक अस्थानांत्रन की जो भी शिक्षा पहले से कारिरत हैं और दक्ता-पात्रता परिक्षा उत्यर्ण है उन्होंने अस्पस्त रुप से समर् पिपक्स में थे तो आपकी लडाई लड़ते लेकिन जब सरकार में आगा हैं तो आपकी लडाई नहीं लड़ेंगे आपके समस्या का हम समाधान कराएंगे यह हमारा करतब भी है तो यह बहुत सकारात्मक बात हुई है आप देखिए जो बात उन्होंने कहा तो हम आपको समस्या देशाम है शुआ कि हमारा जो मांग था उस पर उन्होंने उसको समझते हुए उसका समधान करने के लिए सरकार पर देखिंगा प्रियास कि नाके लगा है अज बात का उन्होंने जो अपना बक्ताविया है उसे हमको लगा है हम तमाम साथी को कि यहाँ बारता में आने के पहले वो सरकार के मुझ्टमत्री से भी और माननी तिश्या मत्री से भी अधुत बातें कड़ किया है और कल जो है अपने सारे विशियों को समझने के बाद कल यानि स्वोल तर स्वोला फर्वरी को वह पुनह इस संदर्म में विभाद से और तमाम जो हमारे मुख्ट मंत्री जी है या सिक्षा मंत्री जी है उससे बात करके समाधान निकालने का प्रियास करें यह अऔर प्रियास होगा तो यह एक बड़ा संदेश उन्होंने दिया है कि इसको लटका भी ने रहे हैं आपके समस्या को जानने के बाद यह महिना के बाद करेंगे पाश दिन के बाद करेंगे उन्होंने चोवीस घंता के अंदर में इस तरह से इस मामले को सरकार के समस्द रख करके मानि सरकार का मतलब है मुख्यमंत्री जब बोल रहे हैं तो मुख्यमंत्री के समय रख करके उसका समाधार निकल वाएंगे इसकूल का समय पुरुबत किया जाए जो अब गास तालिका है वो लागो किया जाए यह पुरुबत किया जाए और यह तो हमारे द्वारा रखा गया उन्होंने जो है आने राजियों का भी हवाला दिया तमाम तरह का जो केके पाठक के द्वारा जमनात्मक करवाई की जा रही है नियम कानून के विरुद उसके संदर में विश्टुत रुप से उन्होंने व्योरा भी प्रस्तुत किया और सभी सिक्षक संगठन के सब लोग बारी बारी के अपनी बात को रखे हैं खास करके हम अब देखना यह होगा कि क्या मानिनी उप्पु कुमंत्री जी जो आस्वसन दिये हैं उस पर क्या समधान निकलता है और समधान अगर निकलता है तो किस रूप में हमारे बिना सर्थ राजिकर्मी के दर्जाए की मांग वह पूरा कर रहे हैं एक बात आप असवस्ट जान लिए जो मानिनी उप्पु मंत्री जी का बॉडी लेंगिज था और जो दिर्टा उनके द्वारा दिखाया गया अपने बक्तव के द्वारान उसे एक बात असवस्ट था कि वो चाहते थे कि शिक्षक को हम नियोजी शिक्षक को हमी बहाल किये ने फिर भी नियोजी शिक्षक NDA सरकार से नराज है तो उसका नराजगी धूर किया जाए यह एक मुख्य बात उनके बक्तव के दौरान निकलकर के सामने में आया है और जब जब उनका बक्तव हो रहा था तो तो तमाम हम लोगों का बात हमको लगता है कि एक घंटा के उन्होंने भी बिंदू बार अपनी बातों को रखने का काम किया है मेरे भाई मेरे बाहन जो संदेश हम दे रहे हैं वही वहां पर बात हुए है राइट सेड में सेर का बटम है एक एक सिक्षक तक यह पहुँचा ही है और तमाम क्रामतिकारी बिहार के लाको लाक सिक्षक है वह किसी भी संगठन से चुले हैं बिहार सिक्षक एक्ता मंज के बैनर के नीचे चल रहे हैं उनको हम प्रणाम करते हैं कि यह जो बारता का अवसार प्रदान हुआ है हम लोगों को यह आपकी आदम सहाथ है आपने जो एक्षा सक्ती तमाम बाधाओं के भी पतना कभी भी किसी परिश्चिती में घवराने का जुद्धन है आप तमाम लोग जान रहे हैं कि यह चुनावी साल है लोक सवा का चुनाओ है फिर आने वाले समय विधान सवा का चुनाओ लंबे समय से हमको इंतजार था कि सरकार नहीं सुन गई है कभी तो हमारा समय आएगा आ कोई भी सरकार आपके इस धतानी एक्ता के सामने तीक नहीं सकेगी आपकी बात मानने पर उनको विवस होना पड़ेगा और आपके तमाम संगत्नों के प्रदेश अजयतन हैं बहुत ही विधोता के साथ हम ही नहीं रखते सभी संगतन के अजयत्ष को बराबर मौका मिणा अ पपनी बात को रखी है सबसे बड़ी बात है इसे लंबे समय तक सारे सिक्षक संद्मों की बात उन्होंने गंभीलता पुरबक सुना सुना अब उन्होंने राजनितिक डिस्टी से करके पूरानी नीमावली में 2020 के नियोजन नीमावली में जो प्रावधान एक्षी का सनांतरन को था उसको भी लागू नहीं किया गया और आप तो खतम करके, randomization करके, इतर बितर सिख्षक को करके, भविश को और उनके घर को तबाह किया जा रहा है, यह बात उन्होंने समझा, और उसके बाद अस्थानांत्रन तो निश्ची तुरुक्षे होना चाहिए, यह आपका अधिकार है, अब यहार सरकार के उकमुत में प्रियदर कहते हैं, तो निश्ची तुरुक्षे उन्होंने उनको जारा यह बात सरकार के पास, मन्मुत मंतिर जी के पास रखा जाएगा, और आपका बिना परिक्षा दिये, किस प्रकार से राजिकर्मी का दर्जा लिया जा सकता है, बंसीदर ब्रजवासी जी उसको रख अपनी चटानी एकता बनाए रखे, राजनीती से उपर उठिये, संग संगठन से इधर हटिये, संग संगठन से इतर हटिये, और बिहार सिक्षक एकता मंच को इसी तरह मजबूत किये रहे हैं, मिरे भाई, मिरे बाहन, ये अंकिम और निरनायक संगर्ष्टा दौर हम रखे, और बिहार सिक्षक एकता मंच को इसी तरह मजबूत बनाये रखे, आज की बार्ता का जो भी जिशय आपके सामने में रखना था, उसको हम रखने का प्रियास किये हैं, और सबसे बड़ा बात है कि जो भी बात को उनके सामने लिखित रूप में रखा गया, उसका सा सब्सक्त के साथ रखे, और सबसे बड़ी बात है कि माने लिखित रूप मंतरी समझी उसकी, अब अगर समझ करके हम लोगों को जो आस्वासन दिये हैं, उसके लिए निश्ची तुरुप से हमको भी इंतजार करना चाहिए, क्योंकि उन्होंने कहा है कि ज्यादा समय नहीं पर और फिर आपको बुलाएंगे, अब बुला करके जो प्रयास हुआ है, उसकी जानकारी देंगे, तो यह एक तरह से आज का जो बारता था, वह पट्री पर जाता हुआ नजर आया, अब इसके फलाफल के लिए हमको जो माने उक्मुक्मुएंद्रिर कहा है, उसके लिए इंतजार करना पड़ेगा, और हम लोग उनका इंतजार करेंगे, फिर बिहार सिक्षक एक्ता मंच के संयोजय कादरिनी प्रदीश्वार पपुजी के नचित में हम सभी संगटन के लोग बैठेंगे, और आगे की फिर रनिती बनाने का काम करेंगे, आप तमाम लोग से रहा है, चत्तानी एक्ता बनाए रखिए, बीना असर्थ, बीना परिक्षा, राज कर्मी का दर्जा, एक्ची का स्थानांत्रन, या जो मुझ्च मांग था, इसकूल के समय अबधी को पुर्वत करना, अपकास तालिका जो पहले से थी, उसको बहाल करना, और प्रोनती वग है, उसको रखा गया है, चाहिए वह दमनात्मक कारवाई का हुआ, एफ आप देखे ही है, कि हम अपनी दो बहान, भागलपूर से हमारी बहान, संगठन की परदेश स्रीमती सुप्रिया जी, और सहरसा से हमारी बहान, नूतन सिंग जी, जिनको की बीजेपी कारिया लेके प हमारे साथ उसमें भी कारिकारी अद्यक्त पंकर जी, प्रदेश उपाद्यक सितामडी जी, रामचंदर जी, कारिकारी अद्यक्त तमाम संग के साथी घटे थे, इसके अलाबा भी कई 10 लोग जमानत के लिए वहाँ पर अपना धसकत की अपना धार काट दिये, और जितने ल कर दीजिए, या गोली मार दीजिए, या फासी पर लटका दीजिए, सरकार को हमारी जाइज मांग पूरी करनी चाहिए, और पूरी करनी पड़ेगी हम सब मुकदमा जेल, हम जेल में जीवन गुजार देना अज के लिए तयार है, लेकिन पीछे इस बार नहीं अटेंगे, हमारा मांग है, बिना सरक राक्षानी का दर्जा, और एक्षी का ठाना अंतरन, और तमाम जो आप सुप्री मांग दिये हैं, उसको पूरा करने का, इसलिए हम खाना चाहते हैं सभी लोगों के, बिहार का, या कब संबभ होगा, जब आपकी चटानी एकता इसी तरह बनी रह हैं, और बिना डर्वेके, बिना डर्वेके, जब भी बिहार सिख्षे के इसका मंच संघर्ष का आउवान करे, उसको आना है और सफल बनाना है, खौरम ओरम अभी भरने के चक्कर मत रहिए, बारता चल रही है, आप देख रहे हैं, कि आपका बात को समझा नहीं गया था, गौई का रहा था, और समय बला दे रहा है, बातât हैंी, और सरकार में जो आस्टरसन दिया है, कि समाधान क्या निकालते हैं, इसकी जानकारी आपको देंगे, उस जानकारी के लिए इंतजार करिए, और एक-ईक सिर्ष का बटम खाली देख्वेदों, ये प्लेट फोरम मेर साथ नहीं जूले हैं फॉलो का बटम रात दिन आदमी का जिंदिगी जहन्नुम हो गया पटना में दरदर की ठोकर खाके आपके संगर्ष को मुकाम तक कहुचाने की कोशिश की जा रही है और आप लोग साथ में जूल करके रहना भी नहीं चाहते हैं तमाम लोग का कहना था क कि अस्थानांतरन हो जाएगा जबरदस्तिक कर देगा थाम नोकरी छोड़ देंगे आज उस दिशा में हम लोग आगे पढ़ जाए हैं कि कोई भी आपका जबरन अस्थानांतरन नहीं कर सकता है एक्षिक अस्थानांतर करेगा जो बहान हमारी पटना में आके फसी हैं उनक किसी भी परिश्थिसी में दूसरे जिलामें अस्थानांतरन नहीं किया जाएगा आईसा आस्थासन आज का बारता में मिला है वह साहमत दिखें हैं एक्षिक अस्थानांतरन के मांग से तो आपको परिक्षा दिए बिना राजकर्मी का दलजा चाहिए इस चीज़को भी मा पुक्त मंत्री समझें और एक्षिक असना अंतरन पर उन्होंने अपना बक्ता भी दिया है यह तो आपका जायग मांग है संबैधानिक मांग है और उसको हम लोगों ने समझा भी दिया है आप